असलाओ अमेशन 6th class, today is 8th May and your diary is lesson no.6, paragraph no.8 to 10 Translation और इसके words meaning करने जा रहे हैं आज हम Let's start Taking the test, यहनी test देना You know, test के लिए, test देने के लिए takeoverd use होता है वैसे हमेशा take का मतलब होता है लेना लेकिन test के लिए हम takeoverd देने के भी नहीं में आता है Read all instructions and questions Read, पढ़े all instructions, तमाम हदायात and questions और सवालात carefully एहतियात से तमाम हदायात और सवालात को एहतियात से पढ़े Read both sides of each page Both यानि दोनों sides अतराफ Each page हर सवालात की दोनों अतराफ को पढ़े Work out, which questions you will answer Work out यानि इस चीज़ के बारे में सोचें Which questions, कौन से सवालात you will answer अगर आप जवाब देंगे If you have a choice, choice होता है इंतखाब, इंतखाब का इख्तियार होना If you have a choice, अगर आपके पास इंतखाब का इख्तियार है तो कौन से question है, जिनका आप जवाब देंगे Make a quick plan Quick, यानि फौरी, मनसुबाबंदी फौरी मनसुबाबंदी करें If you have to write an essay or story अगर आपको कोई मजमून या कहानी लिखनी है तो फौरी मनसुबाबंदी करें Just write down keywords Write down keywords, key means बन्यादी, words, alphaz बन्यादी alphaz लिख लें, so that, ताके you stay on track ताके आप मौजू पर रहें, ठीक है अपने मौजू पर ही रहें Answer all the compulsory questions तमाम जरूरी, लाजमी, compulsory होता है, लाजमी तमाम लाजमी सवालात के जवाब आते The ones you have to answer जिनके आपने जवाब देने है Check your work अपना काम चेक करें, यानि उसका मौएना करें उसका जाइजा लें When you have finished, जब आप खतम कर लें तो अपने काम का जाइजा लें Starting with the instructions हदायाद से शुरू करें To make sure To make sure यकीनी बनाने के लिए You did, क्या आपने किया What you were asked to do जो आपको करने के लिए कहा गया Check your work when you have, sorry Check your work when you have finished अपने काम का जाइजा लें जब आप काम खतम कर लें Starting with the instructions to make sure You did what you were asked to do Starting with the instructions हदायाद से शुरू करें इस बात को यकीनी मिराने के लिए क्या आपने वो ही जवाब दिया जो आप से पूछा गया Did you have to answer every question क्या आपने हर सवाल का जवाब दे दिया है Some persons या फिर कुछ सवालात का और a number of questions या फिर कफी सारे सवालात का From each section हर हिसे में से क्या आपने हर हिसे में से हर सवाल का या कुछ सवालात का या फिर काफी सारे सवालात का जवाब के जवाब दे दिया है Check that you have done this जाहिजा ले कि आप ये कर चुके है Check your spellings and punctuation अपने spelling कहते है हिजों को अपने हिजे और उकाफ या पंक्टुएशन वगारा जैसे कॉमा and full stop capital letters like इस तरह की जो भी चीज़े है उनको उनका जाइजा ले Have you missed any word out क्या आपने कोई लफ्स छोड तो नहीं दिया या आपने कोई लफ्स छोड दिया है and does it make sense and does it make sense क्या इसका कोई मतलब बनता है या इसका कोई मानी या मानी वाज़ होता है make sense होता है मतलब वाज़ होना If you finish early अगर आप जल्दी खतम कर लेते हैं Give yourself a few minutes अपने आपको चन्द मिनट दे to relax अराम करने के लिए खुद को अराम करने के लिए कुछ मिनट दे then start checking your work फिर अपना काम अपने काम का जाइजा लेना शुरू करे If you finish early अगर आप जल्दी खतम कर लेते हैं Give yourself a few minutes to relax अपने आपको चन्द मिनट दे अपने आपको अराम करने के लिए चन्द मिनट दे then start checking your work फिर अपने काम का जाइजा लेना शुरू करे This is your lesson today Thank you